आस्कर अवार्ड रेड कार्पिट पर मंगेतर संग पहुँचे जोकर स्टार दिखी रोमेंटिक केमेस्ट्री जोकर स्टार वकीन फनेक्स आस्कर अवार्ड दो हजार बीस में अपनी मंगेतर रूनी मारा के साथ पहुचे एवेंट में इस कपल ने रेड कार्पिट पर अपने स्टाइल के जलवे तो विखे रही साथ ही उनकी रोमेंटिक कमेस्ट्री भी सभी का ध्यान गीच रही थी ब्लैक टॉक्सीडो में वकीन फनेक्स हैंसम लगे वहीं उनकी मंगेतर रूनी मारा ब्लैक कलर के लेस गाउन में स्टनिंग नजर आई रेड कार्पिट पर रूनी काफी ग्लामरस लग रही थी रूनी और वकीन रेड कार्पिट पर एक दूसरे का हाथ थामे हुए एंट्री की दोनों साथ में रॉयल कपल लगे रूनी और वकीन की ये बॉन्डिंग रिलेशन्शिप गोल सेट करती है वकीन और रूनी ने रेड कार्पिट पर साथ में फोटो शुट कराया दोनों की रॉमेंटिक कमेस्ट्री ने खूब सुर्ख्या भी बटोरी शोशल मेडिया पर रूनी और वकीन की ये तस्वीरे वाइरल हो रही है फैंस उन्हें रॉयल कपल का टैक भी दे रहे हैं बता दे की वकीन और रूनी ने इसी साल सगाई की है दोनों पिछले तीन सालों से डेट कर रहे हैं आसकर के रेड कार्पेट पर दोनों ने अलग अलग पोज भी दिये वहीं इसके बाद कपल ने पैपराजी को साथ में फोटो पोज दी इस दौरान दोनों काफी एकसाइटेड और खुस नज़र आए दोनों के साथ में बहतरीन केमेस्टरी देखी गई बता दे कि वकीन के फिल्म जोकर को आसकर अवर्ड मेर 11 कैटेगरी में नॉमिनेट किया गया मूवी जोकर के लिए वकीन बेस्ट मेल आक्टर की कैटेगरी में नॉमिनेटेड है